अगर हमारे पास दो सेट्स है तो उनके यूनियन और इंटरसेक्शन में क्या रिलेशन होता है ठीक बात है और यह बहुत ही इंपॉरिट कॉंसेट है क्योंकि बहुत सारे कॉश्चन्स इसी रिलेशन पे लगते हैं आई पहले जानते हैं यह रिलेशन क्या है फिर इसको हम डराइव करते हैं तो बटा रिलेशन है यह हमें प्रूफ करना है कि N of A union B is equal to N of A plus N of B minus N of A intersection B ठीक बात है हम लोग को क्या प्रूफ करना है कि number of element in A union B दो सेट हमारे पास हैं हमारे पास दो सेट हैं A और B सेट हैं और दोनों सेट क्या है के बीच पर यह रिलेशन है कि कर दोनों सेट के union का रिलेशन अब लेगे तो number of element जो union में आले बाले हैं दोनों सेट में प्रूफ कुशन है यह एक्जाम भी आके आता रहता हैं देखिए आप मालते हैं कि आपके पास दो सेट है ठीक बात है एक सेट यह हैं और एक सेट भी हैं बहुत ध्यान करों समझें क्या किया रहे हैं कि हमारे पास दो सेट हैं let we have two sets यहीं लिग देते हैं let we have two sets a and b ठीक बात है a and b हमारे पास दो सेट है अब दिखो अगर a and b हमारे पास दो सेट हैं तो यह जो portion इसे हम लोग क्या बोलते हैं a intersection b ठीक बात है जो common portion दो सेट के बीद पी होता है अउसरो बोलते है a intersection b हमें प्रूफ करना है कि a and b n minus a intersection b अब समझें इस बात को यह जो a एक बना है इसमें तो इसमें यह पूरा का पूरा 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 बना है कि नहीं और बी में यह वहला पूरिशन इंक्लूड़ेट है से एक साथ जितना भी आप फिगर देख रहा है। दो्रों सरकल वो जो है वो की रिप्रेजेंट करता है बहतTA ये आपका रेप्रेजन करता है। ऐ यूनिय precisely यूएन भी नीजिए निजिए करτε आरू, तो क्या करने आप है। लेकिन A तो पूरा सरकल है What is this particular portion तो इसको मैं बोल रहा हूँ This is what A-B यह क्या है A-B यह क्या है A-B A-B का मतनब क्या है इसमें किवल वो सारे element है A के जो B में न हो मतलब जो intersection वाले element तो इसमें के अंदर आ गए वो सारे element A के जो B में भी हो लेकिन यह जो portion है यह portion जो इतना portion दिख रहा है आपको यह portion और इधर वाला पूरा portion जिसके अंदर मेरा A-B लिखा है यह वो सिर्फ reason है वो number of element है जो केवल A में आते है B में नहीं आते है ठीक बात है इसी पेकार यह जो reason मेरा लिखा है यह पूरा जो reason आपको दिख रहा है यहाँ से intersection को छोड़के यह क्या है B-A मत्दब इसमें केवल वो सारे element B के आ रहे है जो A में नहीं है ठीक है इसमें A की वो सारे element है जो केवल A में है B में नहीं है इसमें B की वो सारे element है जो क्या है सिर्फ B में है A में नहीं है और यह जो रीजन है A intersection B का वो रीजन है जिसमें A और B के element दोनों क्या है common है और अगर मैं कहूं आपको तीनों element सब क्या आप तो unique हो गए ना यह unique है यह भी unique है और यह भी unique है तो तुम्हें क्या मिलेगा A union B मिल जाएगा कि नहीं मिल जाएगा अगर मैं आपसे कहूं यह पूरा जो figure है यह A union B को दिखा रहा है तो यह यह कि तीनों में क्या बना देगा तो अगर मैं लिख दू from figure यह from Venn diagram लिख दू from Venn diagram अगर आपसे कहूं number of element in A union B तो जो number of element बेटा है वो क्या है आपके A union B में किसके पराबर होंगे M of number of element in A minus B A minus B A intersection B और B minus A number of element in A minus B plus number of element in A intersection B और plus number of element in B minus A लेकिन अगर आप ध्यान पुर्वक अपने relation को देखोगे तो मैं relation प्रूफ करना है N of A plus N of B minus N of A intersection B clear बात है अब दिखो मेरी बाहत समझो N A, N A का मतलब यह पूरा का पूरा portion जो यह A minus B का अलामा जो intersection का portion है अगर यह तुम पूरा पूरा portion ना दोगे तो तुम कहो के सर यह मेरा N of A आ गया और B minus A में अगर तुम यह पूरा portion इतना आ जाएगा तुम है क्या हो जाएगा तुम बोलोगे बन जाएगा B बन जाएगा तो कहने का मतलब है हमारे A minus B और B minus A दोनों में requirement किसका है A intersection B चुड़ने का है अब देखो A intersection B पहले से एक तो है लेकिन एक और चाहिए होगा तो अपने मन से क्या एक जोड़ दे क्या है जब होता नहीं है एक जोड़ दे काम कितम हो गया हम यह किसको N of A intersection B को add कर दे रहा हूं और N of A intersection B को subtract कर दे रहा हूं तो originality से क्या हो रहा है कोई बीची subtract खतम नहीं हो रही है मतलब आपके इसके जो original चीज है इसके कोई फर्क नहीं पढ़ अगर आपने इसी को add के इसी सब्क्राइब जीरो हो है एक कोई फर्क पढ़ता है क्या आपने प्लस मैनस किया तो जीरो ही त्राइब किया जीरो को add के इसे को इस फर्क पर इक पढ़ता लेकर देगे फायदा क्या होगा अगर बजाता हूं मैं N of A union B लिखा आपने equal देखते रहें N of A minus B plus N of A intersection B तो आपने इस दोनों को एक साथ लिख लिया ठीक बात है plus N of B minus A और इस वाले को plus N of A intersection B और बटा मैनस का N of A intersection B जो ये लिखा है इसको मैंने लिख दिया थीक बात है तो क्या है A minus B intersection B एक साथ बी मैनस A intersection B एक साथ और- A intersection B एक साथ और- A intersection B A minus B और A intersection B मिले क्या बने गाए आपने गाए का ई गलता B minus A और यह A intersection B यह मिलके क्या बना रहा है आपका N of B तो यह हो गया N of B minus जो बच रहा है किवल यह क्या N of A intersection B लिखिए यही तो आपको लाना तो जो उपर लिखा हुआ है तो यह क्या हो गया आपका N of A union B तो यही तो प्रूफ करना था कि this is what the relationship between union and intersection तो दो सेट्स के union और intersection का relation ही है कि N of A plus N of B minus N of A intersection B क्लियर बात है तो बचा यह था दो सेट्स के union और intersection का relation अगर आपको तीन सेट्स के union और intersection का relation देखना है तो आप उपर आई बटन पर जाकर देख सकते हैं या अगर यह वीडियो आपको अच्छे लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करिए चैनल को सब्सक्राइब करिए और यह वीडियो को खूब शेयर करिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद ही